नमस्कार, जय हिंद। आज बड़े ही खास टॉपिक पर हम डिस्कस करेंगे आपसे, यानी कि physicalsecurity का एक आधार होता है Gate Control System. तो Gate Control System पर आज आपके साथ डिस्कस करेंगे। Gate Control System को Gate Management, gate control, gate access control, इस तरह के कई अलग-अलग नामों से बुलाते हैं। जब आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखेंगे तो कई खास बातें आप अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। सबसे पहले आप ये समझेंगे कि Gate Management क्या होता है, गेट के प्रकार क्या होते हैं। बड़े-बड़े प्लांट में कई तरह के गेट होते हैं, उनके अलग-अलग तरह की तरीके के फंक्शंस होते हैं, तो उसके बारे में आप समझ पाएंगे। फिर Gate Controlling या Gate Access Control System का क्या फायदा है, इसको भी आप समझेंगे। Gate Controlling कैसे करते हैं ये भी आप समझेंगे। आप समझ पाएंगे कि अच्छे तरीके से अगर Gate Controlling करते हैं तो कैसे security मजबूत होती है, इसको आप समझेंगे। फिर Gate Controlling के लिए जरूरी जो securityequipments होते हैं उनके बारे में भी आप जानेंगे। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि Gate Management क्या होता है। Gate Management security का आधार है। किसी भी प्लांट को, फैक्ट्री को, प्रेमिसेस को, फैसिलिटीज को सिक्योर करना चाहते हैं तो सबसे पहले Gate Management पर ध्यान देना होता है। तो Gate Management क्या है कि उस फैसिलिटी, उस फैक्ट्री के, प्लांट के अंदर जो आने जाने के वाले लोग हैं, चाहे वो Employee हों, वर्कर हों, Contractor हों, विजिटर हों, उन सब के आने जाने का, जितने भी सामान आ रहे हैं उनके सब आने जाने का ऑथराइज्ड तरीके से अनुमति मिलनी चाहिए। यानी कि company में जो नियम बने हुए हैं उस नियम के हिसाब से ही सभी लोगों का मूवमेंट होना चाहिए, सभी सामान का आ, आना जाना होना चाहिए। अगर नियम के हिसाब से होता है तो हम समझेंगे कि Gate Management सही है। Gate Management बनाते समय क्या ध्यान में, कैसे Gate Management बनाते हैं। Gate Management के लिए बहुत जरूरी है कि उस प्लांट के, उस फैसिलिटी के थ्रेट परसेप्शन, यानी कि उस प्लांट में गेट पर किस तरह के खतरे हैं उसको, उसका आकलन करना जरूरी है। जिस तरह के खतरे होते हैं उस हिसाब से हम अपने Gate Management करते हैं। Gate Management में हम क्या करते हैं, security मैन पावर का डिप्लॉयमेंट करते हैं, व्हीकल्स जो आने जाने का सिस्टम बनाते हैं, ट्रैफिक का सिस्टम बनाते हैं, लोगों के जो वर्कर्स हैं उनके आने जाने का सिस्टम बनाते हैं। ये सब कुछ जो हम थ्रेट परसेप्शन के आधार पर करते हैं। हम देखते हैं कि ये सारी चीजें कैसी है, उसके आधार पर ही security मैन पावर का डिप्लॉयमेंट करते हैं। यानी कि वहाँ security सुपरवाइजर कितना लगाना है, हेड गार्ड कितना लगाना है, गार्ड कितना लगाना, ये सब कुछ वहाँ पर किस तरह के security से संबंधित खतरे हैं उसके आधार पर तय करते हैं। और इसी खतरे के आधार पर इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स भी हम लगाते हैं, जैसे कि hand held metal detector, door frame metal detector, CCTV, baggage scanner. ये जो सारे इक्विपमेंट्स हैं ये किस तरह के वहाँ खतरे हैं उसके मद्देनजर हम इनका डिप्लॉयमेंट या इनको लगाते हैं वहां पर। अब आते हैं, ये समझते हैं कि गेट के कितने प्रकार हैं। अलग अलग तरह के प्लांट में अलग अलग तरह के जो फैसिलिटीज होते हैं उनमें अलग अलग तरह के गेट लगे होते हैं। आमतौर पर कुछ जो गेट है वो इस तरह से होते हैं, जैसे कि main gate, material gate, back gate, scrap gate, dispatch gate, labour gate, emergency gate. इस तरह के कई गेट प्लांट में होते हैं। Main Gate आमतौर पर वो गेट होता है जिससे स्टाफ आते जाते हैं, वर्कर्स भी आते जाते रहते हैं, तो जो वहाँ का मुख्य द्वार होता है उसको Main Gate बोलते हैं। Material Gate उस गेट को बोलते हैं जिससे Material का आना जाना रहता है। Back Gate आमतौर पर किसी में होता भी है नहीं होता कि प्लांट के पिछले रास्ते से भी उसको कभी हम ऑपरेट करते हैं तो उसको Back Gate कहते हैं। Scrap Gate का मतलब होता है वो गेट जिसके जरिए हम उस प्लांट की जो स्क्रैप है उसको हम डिस्पैच, उसको भेजते रहते हैं। डिस्पैच गेट का मतलब ये होता है कि उस प्लांट के जो तैयार माल है उसको जब हम बाहर भेजते हैं, डिस्पैच करते हैं, तो उसको डिस्पैच गेट बोलते हैं। Labour Gate का मतलब ये होता है कि वो गेट जिस जिसके जरिए उस प्लांट के उस जगह पर जो लेबर आते जाते हैं उसको Labour Gate बोलते हैं। इमरजेंसी गेट भी होता है जो कि आमतौर पे बंद रहता है, पर किसी भी तरह का मैन मेड इमरजेंसी या नेचुरल इमरजेंसी हो जाए, कोई प्राकृतिक आपदा आ जाए, तो उस समय जिस दरवाजे का इस्तेमाल किया जाता है उसको इमरजेंसी गेट कहते हैं। तो इस तरह से आपने समझा कि किसी भी फैसिलिटीज या फैक्ट्री प्लांट में किस तरह की कितने तरह के गेट होते हैं। Gate Management के कई फायदे हैं। सबसे पहला फायदा तो ये है कि इसके जरिए ऑथराइज्ड पर्सन और ऑथराइज्ड Material ही प्लांट के अंदर और बाहर आ जा सकते हैं। दूसरा, इससे क्या होता है कि चूंकि अनऑथराइज्ड आदमी अंदर नहीं आ, आ पाता, तो इससे प्लांट के जो काम है, उसके जो रूटीन वर्क है, डेली वर्क है, वो निर्बाध तरीके से, अच्छे तरीके से चलते रहते हैं। तीसरी बात ये भी फायदा होता है कि चूंकि बाहर के अनऑथराइज्ड लोग नहीं आ सकते हैं तो प्लांट की जो कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है वो बाहर नहीं जा पाता है।
अब आते हैं कि Gate Controlling में किन बातों को शामिल किया जाता है। Gate Controlling में कुछ खास बातों को शामिल किया जाता है। सबसे पहले Man Management, आखिर किस तरह के बंदे आने चाहिए, कैसे आने चाहिए, ये ध्यान में रखा जाता है। Material Management, किस तरह के Material आने चाहिए, यानी कि Store Material, Contractor Material, visitor के साथ अगर कोई Material है तो वो सब Material के आने जाने के तरीकों का इसमें ध्यान रखा जाता है। उसके बाद ट्रैफिक मैनेजमेंट, चाहे Employee आए, एसोसिएट आए, विजिटर आए, इन सब के जो आते हैं वो कैसे आएंगे, उनकी गाड़ियां कैसे आएंगी, अच्छे तरीके से कैसे आएंगे, इन सबको बिना जाम लगे आए जाएं, इन सब का ध्यान में रखा जाता है। फिर इन सबको कंट्रोल करने के लिए securityequipments भी लगाए जाते हैं, तो ये भी Gate Controlling का एक हिस्सा है। इसके अलावा हर प्लांट का, फैक्ट्री का कुछ और भी अलग-अलग तरीके के काम होते हैं जो कि Gate Controlling में शामिल किया जाता है। अब आते हैं सबसे पहले Man Management. Man Management में हम किन बातों को शामिल करते हैं? Man Management में सबसे पहले उस प्लांट के, उस फैसिलिटीज के Employee के बारे में समझते हैं कि कौन-कौन से जो Employee हैं उनको आने जाने के बारे में हम करते हैं। जो Contract workforce Associates होते हैं उनके आने जाने पे ध्यान रखते हैं। विजिटर जो होते हैं उस पर ध्यान देते हैं, उनका जो तरीका बनाया जाता है। फिर अलग-अलग तरह की गाड़ियां रहती हैं, उनके ड्राइवर्स आते जाते हैं, उसका भी तरीका होता है। कई जगहों पे प्रोजेक्ट रिलेटेड जो लोग होते हैं उनके भी आने जाने का तरीका बनाते हैं। कई जगह पे कुछ ऐसा भी होता है कि वन डे वर्क, एक दिन का या दो दिन के काम करने वाले लोग आते हैं, उनका भी काम करने के तरीके के लिए हम Gate Management करते हैं। इन सब के लिए जरूरी क्या है कि हमेशा ये इंश्योर किया जाता है कि उनका आइडेंटिटी प्रूफ हो, यूनिफॉर्म हो, जो उस प्लांट के पीपीज के जो नियम हैं उस नियम का पालन किया जाए। फिर Frisking के भी फार्मूला बना होता है, हर नियम बने होते हैं तो जो नियम होते हैं नियम के हिसाब से लोगों की Frisking की जाती है। फिर व्हीकल मैनेजमेंट, जितनी भी गाड़ियां आ रही हैं इन लोगों के, उन सबका व्हीकल मैनेज किया जाता है, क्योंकि बहुत सारे Employee हैं वो अपने व्हीकल लेके आते हैं, Visitors होते हैं वो अपने व्हीकल्स लाते हैं, तो उनके जो व्हीकल लाने के तरीके को भी तय किया जाता है। कई जगह पर Gate Passes वगैरह, व्हीकल पासेस दिया जाता है, उसके जरिए वो आते हैं। लोगों के आने जाने के लिए भी गेट पास सिस्टम डेवलप किया जाता है और उसके जरिए पूरा Man Management किया जाता है। अब आते हैं Material Management. Material Management में कई तरह के Material को शामिल किया जाता है, जैसे company का Material, company का Material में जैसे कि स्टोर का Material होता है, प्रोजेक्ट का Material होता है, ये company Material होते हैं। Contractor बहुत सारे काम करते रहते हैं तो उनके भी बहुत सारे Material होते हैं। फिर कई तरह के जैसे पोर्ट होता है, एयरपोर्ट होता है, वहां पे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की Material भी होते हैं। फिर इन सब के मद्दे चूंकि ये सारे मटेरियल्स आते हैं तो इसलिए उनकी जो व्हीकल्स पे आमतौर पे आते हैं तो उनकी व्हीकल की चेकिंग करने का तरीका बनाते हैं। व्हीकल को फिजिकली कहाँ कहाँ चेक करना है वो सारे सिस्टम तैयार किया जाता है। व्हीकल के जो सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनकी चेकिंग किया जाता है। Material के जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनकी चेकिंग की जाती है, जैसे Material के डॉक्यूमेंट्स पे इनवॉइस, डिलीवरी चालान, Material Gate Passes, इन सब की चेक चेक चेकिंग की जाती है। इंपोर्टेड Material होता है अगर तो बिल ऑफ लेडिंग की भी उसके साथ होता है तो हम बिल ऑफ लेडिंग की भी चेकिंग करते हैं और उसके बाद Material को हम पोर्ट या प्लांट या फैसिलिटीज के अंदर लेते हैं। अब आते हैं ट्रैफिक मैनेजमेंट पे। ट्रैफिक मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। हमेशा security की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि कहीं भी अपने एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी में भीड़ इकट्ठी ना हो, हमेशा आवागमन का साधन सही तरीके से बना हो, ताकि मूवमेंट जितना फास्ट होगा security के लिए खतरा उतना ही कम होता है। तो इसके ट्रैफिक, इसलिए ट्रैफिक मैनेजमेंट में हम किन बातों का ध्यान में रखते हैं? सबसे पहले जो एम्प्लॉयज हैं उनके व्हीकल्स है, उनके आने जाने का तरीका तय करते हैं, कहाँ वो पार्क करेंगे, उन सब के बारे में बताया जाता है। उसी तरह से Contractor के व्हीकल्स हैं, उनकी भी संख्या बहुत अधिक होती है, तो उनके भी आने जाने का सब तरीका डेवलप किया जाता है। Material व्हीकल, चूंकि बड़े बड़े प्लांट्स होते हैं तो वहाँ दिन भर में बहुत सारे Material की गाड़ियां आती है, डिस्पैच की भी गाड़ियां होती हैं, यानी कि जो उस प्लांट के जो तैयार Material होते हैं उन सब के लिए भी खाली गाड़ियां आती हैं, फिर भर के जाती हैं, तो उन सब का भी ट्रैफिक मैनेजमेंट में खास ध्यान रखना पड़ता है। फिर स्पीड लिमिट का हर प्लांट अपने नियम के हिसाब से, कोई प्लांट बीस, बीस किलोमीटर प्रति आवर, पंद्रह किलोमीटर प्रति आवर, अलग अलग तरीके से अपने जो स्पीड के नियम बनाते हैं, तो उस नियम को, को इम्प्लीमेंट करवाना security की जिम्मेवारी होती है। क्योंकि इतने सारे व्हीकल पोर्ट के अंदर, प्लांट के अंदर आ रहे हैं, तो उन सब के लिए पार्किंग स्पेस भी डेवलप करना जरूरी होता है। ये इंश्योर करना होता है कि पार्किंग में प्रॉपर तरीके से गाड़ियां पार्क हो, वो गाड़ियां सुरक्षित रहे, ये सब security को ध्यान में रखना पड़ता है। और चूंकि Material की गाड़ियां इतनी ज्यादा आती हैं, बहुत बड़े जो एस्टेब्लिशमेंट्स होते हैं, फैक्ट्री होते हैं, उनमें दिन भर में हजारों हजारों गाड़ियां आती हैं, तो उन सब के लिए प्रॉपर तरीके से पार्किंग यार्ड बनाया जाता है, वहां पे security का डिप्लॉयमेंट किया जाता है और इंश्योर किया जाता है कि सभी गाड़ियां सही तरीके से डिप्लॉय हो सकें, पार्क हो सकें, ताकि जैसे ही उनको फैक्ट्री के अंदर लेना हो तो आसानी से लिया जा सके। ट्रैफिक मैनेजमेंट में कुछ खास जगह जो होते हैं उन पे खास ध्यान रखा जाता है, जैसे कि वे ब्रिज। हमेशा इंश्योर किया जाता है कि वे ब्रिज पर के पास गाड़ियां प्रॉपर तरीके से खड़ी हों, ताकि गाड़ियों के वजन में कोई गड़बड़ी ना हो। जो प्रोडक्शन एरिया है वहां भी अच्छे तरीके से गाड़ियां हो, भीड़ भाड़ ज्यादा नहीं लगे। डिस्पैच एरिया में भी गाड़ियों की भीड़ भाड़ नहीं लगे, ताकि जो भी तैयार माल है वो तेजी से प्लांट से बाहर निकल सके। फिर इसके अलावा ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए जो पैदल चलने वाले लोग होते हैं, पेडेस्ट्रियंस होते हैं, उनके लिए पाथवे का मूवमेंट पर काफी ध्यान दिया जाता है। हमेशा पूरे एरिया में पाथवे सेपरेट आने जाने का साधन बनाया जाता है ताकि वो सुरक्षित तरीके से अपने कार्यस्थल पर जा, वर्क प्लेस पे जा सके, वहां से वापस आ सके। तो पाथवे मूवमेंट का भी काफी ख्याल रखा जाता है। कुछ और भी बातें Main Gate पर ध्यान में रखा जाता है, जैसे कई बार होता है, कई प्लांट ऐसे होते हैं जहां पर लोकल लोगों का बहुत ज्यादा परेशानी करते रहते हैं, मॉब क्रिएट कर देते हैं, तो ऐसे में उन लोगों की भी जो एक्टिविटी है उनको भी कंट्रोल करना पड़ता है। फिर कंट्रोल रूम की भी एक्टिविटी होती है, Main Gate की और जिम्मेवारी होती है कि वहाँ पे ईआरपी या क्यूआरटी होता है, तो उन सबको भी डिप्लॉय करके रखते हैं ताकि कोई भी इमरजेंसी पड़े, जैसे ही कोई कहीं से कोई मैसेज आए तो तुरंत क्यूआरटी वहां से मौके पे जाए और जवाबी कार्रवाई कर सके। अब आते हैं कि Main Gate पे किस तरह के securiteyequipments रखे जाते हैं। हालांकि ये हमेशा तय होता है कि वहां पर किस तरह के खतरे हैं, खतरे के हिसाब से securityequipments रखे जाते हैं। पर कुछ जो ऐसे securityequipments हैं जो कि अक्सर हर जगह पे रखा जाता है, उनकी चर्चा मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। जैसे कि टर्नस्टाइल या अटेंडेंस मशीन हर एक जगह रखा जाता है, डीएफएमडी या एचएचएमडी हर जगह पर हर प्लांट में आजकल रखा जा रहा है। बैगेज स्कैनर थोड़ा महंगा है, इसके बावजूद भी इसके रखने की परंपरा रही है ताकि जितने भी मटेरियल जाते हैं उनकी चेकिंग अच्छे से की जा सके। सीसीटीवी का कंट्रोल रूम भी बनाया जाता है ताकि पूरे फैसिलिटीज का, पूरे फैक्ट्री का कंट्रोल या उसका उस पर निगाह रखा जा सके। इसके अलावा Main Gate पर टायर किलर, टायर किलर होता है, गाड़ियों की चेक करने के लिए अंडर बेली मिरर होता है, फर्स्ट एड बॉक्स या इमरजेंसी हूटर भी Main Gate पे रखा होता है। हैंड हेल्ड टॉर्च रखा जाता है ताकि रात में कोई भी अगर पेट्रोलिंग के लिए जाती है या कोई इमरजेंसी हो जाता है तो हैंड हेल्ड टॉर्च की मदद ली जा सके। इसके अलावा गेट पर बूम बैरियर, बोलार्ड्स, ये सब भी चीजें रहती है। कई बार जो कुछ लोग होते हैं, चाहे वो Associates हों चाहे ड्राइवर्स हों, उनके ब्रीदिंग चेक करने के लिए कि उन्होंने कोई अल्कोहल या शराब के नशा तो नहीं कर रखा है, तो उनके चेक करने के लिए ब्रीथ एनालाइजर भी रखा जाता है। तो इन सारे इक्विपमेंट्स को Main Gate पे रखना जरूरी होता है, इससे security को मजबूती मिलती है। अब आते हैं security साइनेजेस, यानी कि Main Gate पर किस तरह के security साइनेजेस रखते हैं ताकि जिससे जो आने वाले लोग हैं उनको समझ में आ सके कि क्या वहां पर है। वहां पर अक्सर security ऑफिस का साइनेज लगा हुआ रहता है, विजिट, विजिटर रूम का, Main Gate का, आप सीसीटीवी के निगरानी में हैं, इन सारे साइनेजेस को रखा जाता है। security के नोटिस, जैसे मोबाइल से रिलेटेड कोई अगर बात बतानी कि मोबाइल परमिशन नहीं है, फोटो नहीं खींचना है, तो इन सब के भी security के साइन या साइन बोर्ड्स लगे हुए होते हैं।
इसके अलावा security चेक के लिए रुकें, स्टॉप security चेक पॉइंट्स, ये सब भी लगे होते हैं। स्पीड लिमिट्स के भी लगे हुए रहते हैं। जैसे मान लिया जाए कि किसी प्लांट में 20 किलोमीटर प्रति आवर का स्पीड है तो उस तरह के साइनेज, स्पीड लिमिट के साइनेज भी, साइनेजेज या साइन बोर्ड्स लगे होते हैं। जो इमरजेंसी कंट्रोल रूम है उनके भी नंबर जरूर लगे होते हैं ताकि अगर किसी तरह का कोई खतरा हो तो तुरंत पता चल सके। असेंबली एरिया के भी साइनेज लगे रहते हैं ताकि खतरे के समय में लोग वहां पर जा सकें। डॉक्यूमेंटेशन भी Main Gate पर बहुत इंपॉर्टेंट है। मैन और Material से रिलेटेड जो रजिस्टर्स होते हैं वो सारे वहाँ मेंटेन किए जाते हैं। वीएमएस से रिलेटेड, विजिटर मैनेजमेंट सिस्टम से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स भी किए जाते हैं। Material मॉड्यूल्स होते हैं उस पर भी ध्यान रखा जाता है। कई जगह पे SAP, ERP जैसे Material मॉड्यूल्स होते हैं, उन सबको Main Gate पर ही रखा जाता है। इंसिडेंट, अगर कोई घटना घट जाती है security से रिलेटेड तो उनका इंसिडेंट रिपोर्ट भी बनाया जाता है और मेंटेन किया जाता है। फायर सेफ्टी से रिलेटेड भी रजिस्टर्स रखे जाते हैं। अगर security से रिलेटेड कोई ऑडिट हो रहा है तो उन ऑडिट से रिलेटेड पॉइंट्स उनके भी सारी बातें रजिस्टर मेंटेन किया जाता है। और इसके अलावा एक जीडीपी यानी कि गुड डॉक्यूमेंटेशन प्रोसीजर security के लिए जरूरी है। हर security को जीडीपी जरूर फॉलो करना चाहिए। जीडीपी पर मैं अलग से वीडियो बना रहा हूं, उसे आप जरूर देखें। अब मुझे उम्मीद है कि इस यहाँ तक आपने अच्छे तरीके से Main Gate के काम को समझा। आपने ये समझा होगा कि Main Gate की security कैसे की जाती है, कैसे Gate Controlling किया जाता है और इस Gate Controlling के जरिए security को कैसे मजबूत किया जाता है। आपने हर एक डायमेंशंस को समझा। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें भी इसके बारे में अच्छी जानकारी मिल सके। धन्यवाद। जय हिंद।